हाय एवरीवन, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं चैनल Technical Panda. और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं PVC Aadhar card के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको बताने वाला हूं कि क्या होता है PVC Aadhar card और कैसे आप अपने पुराने aadharcard को PVC aadhar card में अपडेट करा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे। इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा। पहली दफ़ा हमारे इस चैनल पे आए हैं तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन जरूर दबाइएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करिएगा ताकि हमारी कोई भी वीडियो जब आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। कोई सवाल हो तो कमेंट जरूर करिएगा। तो आओ देखते हैं कि आखिर क्या होता है PVC aadhar card और कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूँ aadharcard से रिलेटेड। तो गवर्नमेंट जो है वो चार तरीके के aadharcard जारी करती है। जी हाँ, लेटर aadharcard जो कि आप जब भी aadharcard बनवाते हो तो जो पोस्ट के थ्रू आपको aadharcard आता है। लेमिनेटेड aadharcard जो आपको आता है, जो कि आप कैंची से काट के यूज करते हो, वो एक aadharcard आता है। उसके बाद गवर्नमेंट जारी करती है आपके लिए ई aadharcard. जी हाँ दोस्तों, ई aadharcard जो आप नेट के थ्रू UIDAI के वेबसाइट से डाउनलोड करते हो, वो aadharcard ई aadharcard होता है, जहाँ पे आपको पीछे के यानी कि लास्ट के सिर्फ चार डिजिट देखने को मिलते हैं। उसके बाद आता है एम aadharcard जो कि मोबाइल ऐप के थ्रू यूज किया जाता है। और उसके बाद गवर्नमेंट ने हाल ही में latest feature related PVC Aadhaar card launch किया है, जो कि आप अगर चाहो तो अपने पुराने aadharcard को अपडेट करा सकते हो PVC aadhar card में। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आखिर PVC aadhar card क्या होता है। तो PVC aadhar card जो है उसमें एक्स्ट्रा सिक्योरिटी फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं, क्यूआर कोड देखने को मिल जाता है, होलोग्राम मिल जाता है, साथ ही साथ एक्स्ट्रा सिक्योरिटी फीचर मिल जाता है, घोस्ट इमेज वहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। घोस्ट इमेज से मतलब यहाँ पे यह है कि आप अगर कोई करेंसी को नोट देखते होंगे तो नोट में देखते होंगे कि आपको हल्की कोई इमेज प्रतिमा दिखती होगी और साथ ही साथ कुछ टेक्स्ट आपको देखने को मिल जाते होंगे। यही होती है घोस्ट इमेज। यानी कहने का मतलब यह है कि aadharcard में आपको कुछ इमेज देखने को मिलेगी और साथ ही साथ कुछ टेक्स्ट भी देखने को मिल जाएंगे जो कि सिक्योरिटी को बढ़ाते हैं aadharcard की। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपको और बता दूं कि जो PVC aadhar card आता है वो वाटरप्रूफ होता है और ज़्यादा सेफ होता है और आप उसको वॉलेट में आसानी से अपने रख सकते हैं। बिल्कुल एटीएम की तरह आपका PVC aadhar card होता है। दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें आपसे और शेयर कर दूँ कि अगर आपके पास रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर नहीं है तो भी आप अपना PVC aadhar card मंगा सकते हैं। लेकिन उसमें क्या होगा कि जब भी आप अपना PVC aadhar card मंगाएंगे तो वहाँ पे आप अनरजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल के उस पर ओटीपी आएगा, वो फीड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को नहीं मिलेगा। प्रीव्यू से मतलब मेरा ये है कि aadharcard की डिटेल्स नहीं देखने को मिलेंगी। लेकिन अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर है और तब आप PVC aadhar card के लिए अप्लाई करते हैं तो जब भी आप ओटीपी डालेंगे तो वहाँ पे आपको aadharcard से रिलेटेड प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। एक चीज़ यहाँ पे आपको ये भी बता दूँ कि PVC aadhar card मंगाने के लिए आपको पचास रुपये खर्च करने पड़ेंगे। ऑनलाइन आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो और साथ ही साथ आपको ये aadharcard जो मिलेगा स्पीड पोस्ट के जरिए जो भी रजिस्टर्ड एड्रेस होगा aadharcard में, वहीं पे आपको ये aadharcard मिलने वाला है। तो दोस्तों अब देख लेते हैं कि आखिर कैसे आप PVC aadhar card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हम UIDAI के वेबसाइट पे हैं और यहाँ पे हम जाएंगे माई आधार में और यहाँ पे आपको नीचे में कुछ ऑप्शन देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको ऑर्डर aadhar pvc card पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पे दूसरा एक पेज ओपन होता है और यहाँ पे बता रहा ऊपर में कि आपको PVC aadhar card में क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे आप aadharcard नंबर डाल सकते हो, वर्चुअल आईडी और एनरोलमेंट के टाइम पे जो नंबर मिलता है वो यहाँ पे आपको डालना होगा। तो हम सबसे पहले अपना यहाँ पे aadharcard नंबर डालते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम ये सिक्योरिटी जो कैप्चा है वो डाल देते हैं। उसके डालने के बाद आप यहाँ पे नीचे में देख सकते हो my mobile number is not registered. अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप इसको ट्रिक करोगे यानी कि क्लिक करोगे और सेंड ओटीपी करोगे, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ पे my mobile number is not registered पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे नीचे में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो नंबर दे रहा है जहाँ पे आपको ओटीपी चाहिए, यानी कि जो रजिस्टर नंबर नहीं है अगर आपका तो वो यहाँ पे नंबर आप डाल के ओटीपी ले सकते हो। अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर है तो सिंपली आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे कुछ टाइम लेगा और उसके बाद ओटीपी जो है यहाँ पे दे रहा है कि आपके मोबाइल नंबर पे भेजी जा चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटर ओटीपी का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको ओटीपी डालना होगा और ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को अप्लाई करना होगा। और दोस्तों यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन अप्लाई करके सबमिट पे क्लिक करना होगा। और जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपका डिटेल्स देता है कि आपका क्या aadharcard में डिटेल्स है। यहाँ पे अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर ओटीपी आता है तो आपको ये डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपका aadharcard में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को नहीं मिलने वाला है। दोस्तों यहाँ पे अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना होगा। और जैसे आप मेक पेमेंट पे क्लिक करते हैं एक दूसरा टैब ओपन होता है जहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए कह रहा है दोस्तों, तो यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप पेमेंट कर देंगे आपको कुछ इस तरीके की रिसिप्ट देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से आपका PVC aadhar card जो है वो ऑर्डर हो चुका है और आपके एड्रेस पे आ जाएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और नए हैं तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन जरूर दबाइएगा। Thanks for watching, thank you.